दोस्तो आपने अकसर टेंक्स की बेरल के उपर कुछ इस तरीके से बने हुई इस मोटी चीज़ को देखा होगा मगर क्या आपको पता है कि ये चीज़ क्या होती है और इसे टेंक्स के उपर क्यों लगाया जाता है दरसल दोस्तो इस चीज़ को बोर एवेक्वियेटर कहा जाता है अगर इसकी यूज की बात की जाए तो इसे खासकर टैंक में से निकलने वाली जहरीली गैसिस को बाहर निकलने के लिए यूज किया जाता है दरसल जैसे ही टेंक में से शोट को फायर किया जाता है तो शोट अपने साथ काफी सारा explosive smoke और जहरीली गैसिस छोड़ते हुए बाहर निकलता है और ये गैसिस इतनी ज़्यादा जहरीली होती है कि अगर ये गैसिस फिर से बेरल से होती हुए टेंक के अंदर चली जाती है तो टेंक में बैठे crew members की मौद भी हो सकती है और इसी वज़े से जहरी शोट बेरल से होते हुए बाहर निकलता है तो सारी गैसिस बेरल में बने इस चेंबर में फस जाती है और बाद में अपने आप बेरल से होते हुए बाहर निकल जाती है दोस्तों कि आपको ये बात पहले से पता थी मुझे कमेंट्स में जरूर बताए